नमस्कार आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हमारी पहली खबर है हरियाणा से, जहाँ पर मुस्लिम युवक की कथित तौर पर धार्मिक लिंचिंग, पुलिस ने कहा पुरानी दुश्मनी। कोविड-19, आंध्र प्रदेश में वैक्सीन दवाइयों की कालाबाजारी। बदलाव, अस्पतालों को चालू करवाने के लिए bihar के युवा चला रहे अभियान। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में सबसे ज्यादा चार मरीजों की मौत, अब तक ढाई करोड़ से ज्यादा लोग संक्रमित। और आखिर में gaza में इजरायली हमले के विरोध में फिलिस्तीनियों ने मंगलवार को देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया। हरियाणा के मेवात में एक जिम ट्रेनर की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। आरोप है कि 30 साल के जिम ट्रेनर को कुछ लोगों ने जय श्री राम कहने के लिए मजबूर किया था। इस घटना पर एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने सरकार पर निशाना साधा है। हालाँकि पुलिस ने इसे साफ इनकार किया है कि युवक की हत्या जय श्री राम न कहने पर हुई है। पुलिस का कहना है कि पुरानी रंजिश के चलते हत्या की गई है। मामला सोहना इलाके का है। बताया जा रहा है कि 30 वर्षीय जिम ट्रेनर अपने चचेरे भाई के साथ मेडिकल स्टोर से दवा लेकर लौट रहा था। उसके चचेरे भाई ने बताया कि गाड़ियों से आए कुछ लोगों ने उन्हें घेर लिया, जिम ट्रेनर को बाहर खींचा और पीट पीट कर हत्या कर दी। घटना के बाद युवक के चचेरे भाई ने जो बयान दिया उसमें कहीं भी यह जिक्र नहीं है कि जिम ट्रेनर को जय श्री राम कहने के लिए मजबूर किया गया था। हालाँकि परिवार के सदस्यों ने बाद में आरोप लगाया कि युवक मॉब लिंचिंग का शिकार हुआ और उसे अपहरणकर्ताओं ने पकड़कर जय श्री राम कहने के लिए मजबूर किया था। जैसे जैसे कोविड-19 की लहर आक्रामक रूप से जिलों में फैल रही है, कोविड-19 टीके और उपचार दवाएँ जिनमें रेमडेसिविर, टोसिलिजुमैब और बेवाकिजुमैब इंजेक्शन शामिल हैं, आंध्र प्रदेश में काले बाजार में बेची जा रही है। यहां तक कि रिपोर्टों के अनुसार सतर्कता विभाग के अधिकारी स्वास्थ्य संकट के बीच ऐसे कई रैकेट का भंडाफोड़ कर रहे हैं। विश्वसनीय सूत्रों का हवाला देते हुए डेक्कन क्रॉनिकल ने 16 मई को बताया कि कोविशील्ड की 10 खुराक की शीशी लगभग बीस हजार रुपए और कोवैक्सीन लगभग पच्चीस हजार रुपए में बेची जा रही है। रिपोर्ट के अनुसार इन शीशियों को विशाखापट्टनम से ठंडे पैक में लाया जा रहा है और उन लोगों को बेचा जा रहा है जो इसे प्रशासित करना चाहते हैं। शीशी प्राप्त करने के बाद इसे घरेलू रेफ्रिजरेटर में सुरक्षित किया जा रहा है। जो व्यक्ति टीके की एक शीशी प्राप्त करने का प्रबंधन करता है वह 10 व्यक्तियों को 0.5 मिली की खुराक का और इसकी कुल लागत को साझा करने के लिए जुटाता है।
वे एक निजी स्वास्थ्य कार्यकर्ता को एक सामान्य स्थान पर सभी 10 व्यक्तियों के लिए जैब प्रशासित करने और सेवा के लिए और डिस्पोजेबल सुइयों और सिरिंज के लिए भुगतान करने के लिए नियुक्त करते हैं। 15 मई को bihar के सबसे पिछड़े माने जाने वाले कोसी क्षेत्र के युवा सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर उतरे। वे सहरसा ज़िले के सबसे बड़े गाँव, bangaon के स्वास्थ्य उपकेंद्र को फिर से चालू कराने के लिए अभियान चला रहे थे। 15 मई शाम चार बजे शुरू हुए इस ट्वीट अभियान में इन युवाओं ने 25,000 से अधिक ट्वीट किए और इस तरह एक वक्त hashtag open Bangaon PSC Bihar में नंबर वन पर ट्रेंड करने लगा। इसका नतीजा यह हुआ कि 18 मई को bangaon उप स्वास्थ्य केंद्र को व्यवस्थित कर सरकार ने वहाँ स्वास्थ्य सेवाओं की शुरुआत कर दी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 18 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना के दूसरे दिन भी तीन लाख से कम यानी दो लाख तिरसठ हजार पांच सौ तैंतीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। लेकिन कोरोना से आज फिर एक दिन में सबसे ज्यादा चार हजार तीन सौ उनतीस लोगों ने अपनी जान गंवाई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चार लाख बाईस हजार चार सौ छत्तीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में एक लाख तिरसठ हजार दो सौ बत्तीस मामले कम हुए हैं। देश के कई राज्यों में कोरोना के नए मामले कम हुए, लेकिन मौत के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। जैसे महाराष्ट्र में करीब दो महीने बाद छब्बीस हजार छह सौ सोलह नए मामले सामने आए हैं, लेकिन इसी बीच एक हजार लोगों की मौत हुई है। दिल्ली में डेढ़ महीने में डेढ़ महीने बाद 4,524 नए मामले सामने आए हैं, लेकिन 335 लोगों की मौत हुई है। उत्तर प्रदेश में करीब डेढ़ महीने बाद 9,345 नए मामले सामने आए, लेकिन 271 लोगों की मौत हुई है। और उत्तराखंड में भी करीब डेढ़ महीने बाद तीन हजार सात सौ उनतालीस नए मामले सामने आए हैं, लेकिन 223 लोगों की मौत हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ बावन लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ छियानवे हो गई है, जिनमें से अब तक दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ उन्नीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित पचासी दशमलव छह शून्य फीसदी यानी दो करोड़ पंद्रह लाख छियानवे हजार पांच सौ बारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। और इसी के साथ देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर तेरह दशमलव दो नौ फीसदी यानी तैंतीस लाख तिरपन हजार सात सौ पैंसठ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अठारह करोड़ चौवालीस लाख तिरपन हजार एक सौ उनचास डोज दी जा चुकी है, जिनमें से पंद्रह लाख दस हजार चार सौ अठारह वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। फिलिस्तीनियों ने मंगलवार यानी 18 मई को gaza में जारी इजराइल हमले के विरोध में राष्ट्रव्यापी हड़ताल का आह्वान किया है। कब्जे वाले सभी क्षेत्रों और इजराइल के फिलिस्तीनी एक कार्रवाई दिवस मनाएँगे, जिसके चलते दिन भर सभी गतिविधियाँ पूरी तरह से बंद कर दी जाएँगी। राष्ट्रीय हड़ताल का आह्वान आम फिलिस्तीनियों द्वारा सोशल मीडिया पर किया गया था और बाद में सभी राजनीतिक दलों, नागरिक समाज समूहों और यूनियनों द्वारा समर्थन दिया गया। इजराइल के अब अरब नागरिकों की high follow up committee, Fatah central committee, कब्जे वाली सीरियाई गोलन हाइट्स के लोगों ने भी इस हड़ताल को अपना समर्थन दिया।
gaza के भीतर 10 मई से शुरू हुआ इसराइल का निरंतर हवाई हमला मंगलवार सुबह तक जारी रहा। इन हमलों में अब तक इकसठ बच्चों सहित करीब 212 लोग मारे गए हैं और डेढ़ हजार से अधिक लोग घायल हुए हैं। ये हड़ताल कब्जे वाले पूर्वी यरूशलेम के शेख जर्राह के निवासियों को बेदखल करने के इसराइल के प्रयासों और अल अक्सा परिसर पर इसके हालिया हमलों के विरोध में है, जिसमें सैकड़ों फिलिस्तीनी घायल हुए। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।